दोस्तों अगर आप भी rohit sharma और कोहली को अच्छा खिलाड़ी मानते हैं तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। दोस्तों ऑस्ट्रेलिया को हराकर वर्ल्ड कप से किया बाहर, तो अब अगले ही मुकाबले में भारतीय टीम को हराने पर Quinton de Kock ने जो कहा वो सुनकर rohit sharma और विराट कोहली तक भड़क गए। तो आखिर क्या बोले Quinton de Kock, वो तो वीडियो में दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि Quinton de Kock, rohit sharma और विराट कोहली में से कौन अच्छा बल्लेबाज है? अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों आप तो जानते ही हैं कि जब साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के बीच में घमासान मुकाबला वर्ल्ड कप का खेला जाता है तो रोमांच की सभी हदें पार हो जाती हैं। लेकिन दोस्तों इस बार तो ऑस्ट्रेलिया की टीम को साउथ अफ्रीका की टीम ने कहीं का नहीं छोड़ा। हुआ ये कि इस मुकाबले की शुरुआत ऑस्ट्रेलिया के पक्ष में ही होती है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के कप्तान टॉस जीतते हैं, पहले गेंदबाजी भी इस इकाना स्पोर्ट्स सिटी स्टेडियम की पिच पर चुन भी लेते हैं। और दोस्तों यहां पर साउथ अफ्रीका का एक विकेट भी गिर जाता है टेम्बा बवुमा के रूप में पैंतीस रन पर। लेकिन दोस्तों यहां पर Quinton de Kock ने शतक जड़कर एक सौ नौ रन बनाते हुए यहां साउथ अफ्रीका को तीन सौ ग्यारह रन पर पहुंचा दिया और ऑस्ट्रेलिया की टीम को लक्ष्य मिला तीन सौ बारह रन का। अब दोस्तों असली मैच तो शुरू होता है तब जब ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज मिचेल मार्श और डेविड वार्नर पारी की शुरुआत करने के लिए आते हैं। और दोस्तों यहां पहले झटका मिचेल मार्श ऑस्ट्रेलिया को देते हैं सत्ताईस रन के कुल स्कोर पर, फिर डेविड वार्नर भी अपना विकेट गंवा देते हैं तेरह रन पर और इसी के साथ ऑस्ट्रेलिया की टीम सत्ताईस रन पर दो विकेट गंवाने के बाद steve smith और मार्नस लाबुशेन के भरोसे पर थी। लेकिन यहां पर steve smith उन्नीस रन बनाकर कगिसो रवाडा के अंदर आती हुई गेंद पर चौंक जाते हैं और एल बी डब्ल्यू बोल्ड out हो जाते हैं। हालांकि दोस्तों ये विवादित एल बी डब्ल्यू है क्योंकि steve smith सही कायदे में तो आउट थे नहीं। वहीं दोस्तों फिर जॉस इंग्लिश पांच रन, ग्लेन मैक्सवेल तीन रन, मार्कस स्टोइनिस पांच रन बनाकर पवेलियन लौटे और ऑस्ट्रेलिया जैसी विश्व विजेता टीम ने यहां छह विकेट अपने सत्तर रन के कुल स्कोर पर ही गंवा दिए। अब दोस्तों मिचेल स्टार्क और मार्नस लाबुशेन ने पारी को संभाल रखा था, लेकिन यहां पर किसी को क्या ही पता था कि अगले ही पल मार्नस लाबुशेन और स्टार्क का भी विकेट गिर गया और ये विकेट केशव महाराज को मिला, जिसके चलते ऑस्ट्रेलिया की टीम अब इस मुकाबले में हार की स्थिति में पहुंच गई और यह मुकाबला अब ऑस्ट्रेलिया के हाथ से भी निकल गया। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ Quinton de Kock को मैन ऑफ the match के खिताब से नवाजा गया क्योंकि उन्होंने साउथ अफ्रीका के लिए शतक जड़ा। और इतना ही नहीं, Quinton de Kock ने मैन ऑफ the match बनने के बाद भारत को सीधा तौर पर चेतावनी दी और कहा, हम जब भारत में वर्ल्ड कप खेलने के लिए आए तो हमारी निगाहें सभी मुकाबलों को जीतने पर थी। हमारी शुरुआत अच्छी हुई है और हम आगे भी इस शुरुआत को जारी रखना चाहेंगे। हम उस हार को भूल नहीं सकते जो हमने पिछले वर्ल्ड कप में इतनी मेहनत करने के बाद झेली थी, इसीलिए हमारी टीम इस बार तैयार है। अभी तो ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम के खिलाफ आज हम सोच रहे थे कि हमें और भी ज्यादा रन बनाने चाहिए थे, लेकिन हमारे गेंदबाजों ने अच्छा किया। सौ रन की जीत वर्ल्ड कप के मायने में काफी बड़ी है और अब हमारा पूरा फोकस भारतीय टीम को अगले मुकाबले में हराने पर है। और अगर हमने टीम इंडिया के आगे मैच जीत लिया तो हम मान जाएंगे कि हम अभी तैयार हैं वर्ल्ड कप का खिताब अपने नाम करने के लिए। लेकिन भारत एक मजबूत टीम है और वो हमें हराना बखूबी जानती है, इसलिए भारतीय टीम के लिए हम नई रणनीति बनाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर rohit sharma और विराट कोहली से भी डरते हुए quinton de Kock नजर आए। बाकी अब आप क्या मानते हैं कि quinton de Kock ने जो कहा है साउथ अफ्रीका क्या भारत को हरा पाएगी या फिर नहीं? अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा।